नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर और मैं हूं दिव्या वर्मा। दोस्तों, आज हम क्लास ट्वेल्थ की चित्रकला से संबंधित कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है, आपके लिए हेल्पफुल रहती है, तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए फिर पढ़ना शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है यहाँ पर, एक आलेखन में साधारणतया किस प्रकार के रंगों का प्रयोग होना चाहिए? ऑप्शन दिए गए हैं भड़कीले रंगों का, बहुत चटकीले रंगों का, हल्के आकर्षक रंगों का, विरोधी रंगों का। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन संख्या सी, हल्के आकर्षक रंगों का। आलेखन में हमें कैसे रंग लगाने चाहिए? एक तो हल्के होने चाहिए, दूसरे आकर्षक रंग होने चाहिए, यानी आलेखन ऐसा बना हो कि दूसरों को अपनी तरफ आकृष्ट करे, आकर्षित करे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा इंद्रधनुष का रंग नहीं है? और इस प्रकार के प्रश्न बच्चों को अक्सर कंफ्यूज कर देते हैं। इंद्रधनुष का रंग नहीं है पूछा गया है, यानी इंद्रधनुष में जो भी रंग होते हैं उनको छोड़कर आपको इसमें चूज करना है। तो ऑप्शन है नीला, नारंगी, भूरा और लाल। तो नीला, नारंगी और लाल ये सभी इंद्रधनुष के रंग हैं। पूछा गया है कौन सा इंद्रधनुष का नहीं है, तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन संख्या सी, भूरा। ठीक है, भूरा रंग इंद्रधनुष का रंग नहीं है। अगला प्रश्न है यहाँ पर तीन नंबर, आलेखन में ज्यामिति का प्रयोग क्यों होता है? आलेखन में ज्यामिति का प्रयोग क्यों होता है? ऑप्शन है ज्यामिति सिखाने के लिए, सुंदरता के लिए, एक निश्चित आकार देने के लिए, सरल बनाने के लिए। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन संख्या सा, एक निश्चित आकार देने के लिए। ज्यामिति तो आप लोग समझते हैं, जो भी जैसे वर्ग है आपका, वृत्त हो गया, वर्ग हो गया और आयत हो गया, शंकु हो गया, त्रिभुज हो गया, ये सभी कैसी आकृतियां हैं? ज्यामितीय आकृतियां हैं। तो इनका प्रयोग आलेखन में क्यों करते हैं? एक निश्चित आकार देने के लिए। ठीक है, फिर अगला प्रश्न है यहाँ पर चार नंबर, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कलाकार सामंजस्य उत्पन्न करता है। ऑप्शन है रेखाओं से, रंगों से, रूपों से, सभी से। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन संख्या दा, सभी से। मतलब रेखाओं, रंगों और रूपों सबको मिलाकर कलाकार चित्र में सामंजस्य उत्पन्न करता है। फिर अगला प्रश्न है पाँच नंबर और बहुत ही महत्वपूर्ण है, अक्सर ये प्रश्न पूछा जाता है, कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखाएं अधिक काली होंगी? किस पेंसिल से बनाई गई रेखाएं अधिक काली होंगी यानी डार्क होंगी? ऑप्शन यहाँ पर B, H B, H, two H. तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन संख्या ए, बी। अब यहाँ पर इसे थोड़ा आप समझ लीजिए।
देखिए, एक होती है पेंसिल जिसमें एच के आगे कुछ भी नंबर लिखा होता है, two H, four H, six H. एक पेंसिल होती है जिनमें लिखा होता है B, two B, four B, eight B, इस तरीके से। तो आपको ध्यान रखना है कि एच वाली जो पेंसिल है इसका जितना आगे का अंक बढ़ेगा, यानी टू एच होगा, फोर एच होगा, तो वो पेंसिल उतनी ही हल्की चलेगी, ठीक है। और जो आपका बी वाला है इसमें जितना आगे का अंक बढ़ेगा, यानी टू बी है, फिर फोर बी हुआ, एट बी हुआ, तो वो पेंसिल उतनी ही ज़्यादा अधिक काली चलेगी, यानी डार्क चलेगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। एच का मतलब होता है हार्डनेस और बी का मतलब होता है ब्लैकनेस। तो अगर पूछा जाए कि सबसे कठोर पेंसिल कौन सी है, तो एच के आगे जितना नंबर सबसे ज़्यादा लिखा होगा वो पेंसिल सबसे ज़्यादा कठोर होगी। अगर मुलायम पूछा जाए तो वो पेंसिल आपकी जिसमें बी के आगे सबसे ज़्यादा अंक लिखा होगा वो पेंसिल सबसे ज़्यादा मुलायम होगी और डार्क चलेगी। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। फिर अगला प्रश्न आता है छः नंबर, किस नंबर की तूलिका से सबसे पतली रेखा अच्छी बनेगी? तूलिका का मतलब होता है ब्रश, ठीक है। तो एक नंबर, चार नंबर, दो नंबर, दस नंबर। तो सबसे पतली लाइन अगर आपको बनाना है तो कौन सी तूलिका का प्रयोग करेंगे? एक नंबर वाली, ठीक है। फिर अगला प्रश्न है यहाँ पर सात नंबर, रेखा क्या है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। रेखा क्या है? पैमाने से खींची जाने वाली, दो बिंदुओं के बीच की दूरी, आकृति बनाने वाली, चित्र तैयार करने वाली। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन संख्या बी, दो बिंदुओं के बीच की दूरी। रेखा की परिभाषा क्या होती है? दो बिंदुओं के बीच की दूरी को रेखा कहते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर दी हुई है, रेखा की परिभाषा लिखी हुई है, दो बिंदुओं के बीच की दूरी अर्थात रेखा। फिर अगला प्रश्न है आठ नंबर, समकोण त्रिभुज किसे कहते हैं? जिसका आधार कोण 45 का होता है, जिसका आधार कोण 30 का होता है, जिसका आधार कोण 60 का होता है, या फिर जिसका आधार कोण 90 डिग्री का होता है। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन संख्या द, जिसका आधार कोण 90 डिग्री का होता है, यानी एक सीधी लाइन, ठीक है, फिर एक और सीधी लाइन, और ये जो कोण बनता है ये कितने डिग्री का होता है? 90 डिग्री का, और इसी का जब आधा कर देते हैं तो वो हो जाता है पैंतालीस पैंतालीस, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है समकोण त्रिभुज किसे कहते हैं? जिसका आधार कोण 90 डिग्री का होता है। अगला प्रश्न है यहाँ पर नौ नंबर, लाल रंग में कौन सा रंग मिलाया जाए कि वह नारंगी हो जाए? ऑप्शन यहाँ पर हरा, नीला, पीला, काला। तो आप जानते ही हैं कि लाल में हम जब पीले को मिलाएंगे तो वो कैसा हो जाएगा? नारंगी। फिर अगला प्रश्न यहाँ पर दस नंबर, छत की सीलिंग के केंद्र को अलंकृत करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सटीक आलेखन तैयार किया जाता है? छत की सीलिंग के केंद्र को, देखिए ये आपकी छत है, अब इसकी सीलिंग को अलंकृत करने के लिए यानी छत को अलंकृत करने के लिए कैसा आपको जो आलेखन है वो तैयार करना होगा। तो छत आपकी किस प्रकार से है, ये छत है, तो इसके लिए आपको आलेखन कैसा होना चाहिए। देखिए केंद्रीय आलेखन यानी केवल बीच का, संपूर्ण आलेखन यानी पूरी छत का, किनारे का आलेखन यानी केवल ये जो किनारा है ये वाला, और कोने का आलेखन यानी ये वाला। तो आपको छत अलंकृत करना है तो ध्यान रखिए इसमें आपको कौन सा आलेखन प्रयोग करना है, संपूर्ण आलेखन यानी पूरी छत वाला आलेखन। फिर अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर, किनारी का आलेखन डिज़ाइन उपयोग किया जाता है। जो किनारी का आलेखन होता है किनारे वाला, ठीक है, तो उसका उपयोग किया जाता है फर्श के लिए, साड़ी की किनारी के लिए, छत के लिए, तकिए के गिलाफ के मध्य के लिए। तो किनारी, देखिए नाम में ही आ रहा है किनारी, तो किनारी का जो आलेखन है वो साड़ी की किनारी के लिए उपयोग किया जाता है, क्योंकि वो किनारी का होता है ना, पतला आलेखन होता है। तो फर्श के केंद्र में आप पतला आलेखन तो बनाएंगे नहीं, और केंद्र में जो भी आलेखन बनता है वो किनारी वाला नहीं होता है, ठीक है, वो तो केंद्र के लिए उस तरीके का होता है। तो यहाँ पर रहेगा ऑप्शन संख्या बी, साड़ी के किनारे के लिए। अगला प्रश्न यहाँ पर बारह नंबर, जल रंग चित्रण के लिए उपयुक्त तूलिकाएं हैं यानी ब्रश हैं। जब आप जल रंगों का प्रयोग करते हैं तो कौन सी तूलिकाओं का इस्तेमाल करते हैं यानी ब्रश का इस्तेमाल करते हैं? तो ब्रिस्टल, मॉप, शेबल, इनमें से कोई नहीं। तो आपको ध्यान रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। जल रंग के लिए हमेशा सेबल तूलिकाओं का प्रयोग किया जाता है जो गिलहरी के बालों से बनाई जाती हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। जल रंग के लिए हमेशा सेबल तूलिकाओं का ही प्रयोग करेंगे और ये गिलहरी के बालों से बनाई जाती हैं, बहुत ही सॉफ्ट होती हैं, मुलायम होती हैं। अगला प्रश्न है, रजाई के एक आलेखन के लिए कौन सा आकार उपयुक्त रहेगा? अब आप सोचिए, रजाई कैसी होती है? वर्गाकार होती है या गोलाकार होती है या आयताकार होती है या त्रिभुजाकार होती है? तो रजाई आपकी होती है आयताकार। तो रजाई का जो आलेखन है वो किस प्रकार का होना चाहिए? आयताकार, वृत्ताकार, अर्धवृत्ताकार, वर्गाकार। तो ये आप खुद इसका आंसर निकाल सकते हैं, आयताकार, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर पंद्रह नंबर, आलेखन का सर्वाधिक महत्व क्या है? यानी आलेखन आप बनाते हैं तो उसका महत्व क्या है, किस लिए बनाए जाते हैं? वस्त्र को टिकाऊ बनाने के लिए, वस्तु को आकर्षक बनाने के लिए, वस्तु को कीमती बनाने के लिए, या फिर वस्तु को उपयोगी बनाने के लिए। अब आप खुद ध्यान दीजिए कि आलेखन बनाने से क्या होता है।
वस्तु को आकर्षक बनाने के लिए अगर आलेखन नहीं बना होगा तब भी वो वस्तु टिकाऊ होगी, उसका हम उपयोग कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने उस पर आलेखन बना दिया तो वो देखने में सुंदर लगेगी, आकर्षक लगेगी, ठीक है। फिर अगला प्रश्न है यहाँ पर सोलह नंबर, मोनो कलर योजना किसे कहते हैं? प्राकृतिक रंग योजना, एक रंग योजना, दो रंग वो योजना, तीन रंग योजना। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन संख्या बी, एक रंग योजना। मोनो कलर योजना का मतलब ये होता है कि किसी एक कलर को लेकर उसी की विभिन्न टोनों द्वारा पूरे चित्र को बनाना। जैसे आपने लाल रंग लिया, ठीक है, अब उसकी बहुत सारी आपने टोन बना ली, हल्का लाल और थोड़ा डार्क लाल, उससे ज़्यादा हल्का, उससे ज़्यादा गहरा, इस प्रकार से केवल एक रंग से आपने पूरा चित्र बना दिया तो उसको क्या कहेंगे? मोनो कलर योजना, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर सोलह नंबर, अब यहाँ पर दिया हुआ है निम्नलिखित में से तटस्थ रंग कौन सा है? निम्नलिखित में से तटस्थ रंग, तो आपको बताए गए हैं काला, सफ़ेद, ये कैसे हैं? तटस्थ रंग। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन संख्या ए, सफ़ेद। काला तो ऑप्शन में है नहीं, तो आपका सफ़ेद सही हो जाएगा। फिर सत्रह नंबर है यहाँ पर, जल रंग मिलते हैं, जल रंग मिलते हैं ट्यूब में, टिकिया में, शीशी में, तीनों में। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन संख्या डी, तीनों में। जल रंग आपको ट्यूब में भी मिल जाएंगे, टिकिया में भी मिल जाएंगे और शीशी में भी मिल जाएंगे। फिर अगला प्रश्न है यहाँ पर आठ नंबर, सॉरी अठारह नंबर, कौन सा रंग प्रथम श्रेणी का है, यानी कौन सा रंग प्राथमिक रंग है? ऑप्शन दिए गए हैं बर्न्ट साइना और burnt umber, Van Dyke brown, viridian. तो समझिए यहाँ पर जो आपका बर्न्ट साइना है ये भूरा होता है, बर्न्ट अंबर ये भी भूरा ही होता है, और अगला है वानडाइक ब्राउन, ये भी भूरा है, यानी भूरे में ही कुछ थोड़ा अलग-अलग टाइप के होते हैं, लेकिन तीनों भूरे हैं। और जो आपका वरेडियन है ये होता है हरा। तो आप जानते हैं कि भूरा तो किसी प्रकार से प्राथमिक हो ही नहीं सकता है। और प्राथमिक रंगों में मैंने आपको तीन रंग बताए थे, लाल, नीला और पीला। लेकिन आपको ये भी बताया था कि अगर ये ऑप्शन में ना हो और हरा ऑप्शन में हो तो इसे आप सही कर सकते हैं, क्योंकि ओस्टवाल्ड ने प्राथमिक रंगों की संख्या चार मानी है, लाल, पीला, नीला और हरा। तो आपका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन संख्या दा वरेडियन, ठीक है, ये हरा रंग होता है, तो ये आपका हो गया प्राथमिक रंग। अगला प्रश्न है नाइन नंबर, सफ़ेद रंग के मिश्रण से तैयार रंगतों को कहते हैं प्रकाश, तान, टिंट, शेड। और ये प्रश्न मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि सफ़ेद रंगों को जब किसी भी रंग में मिलाते हैं तो जो आप अलग-अलग तरीके के रंग बना लेते हैं उनको क्या कहते हैं? उनको हम कहते हैं टिंट, ठीक है। और किसी भी रंग में अगर आप काले रंग को मिलाकर उसके बहुत सारे अलग-अलग रंग बनाते हैं तो उसको कहते हैं शेड, ठीक है।
फिर अगला प्रश्न यहाँ पर बीस नंबर, तीव्र प्रकाश को कहते हैं मध्यम प्रकाश, टिंट, शेड, हाईलाइट। तो जहाँ पर बहुत ज़्यादा अधिक प्रकाश होता है तो उसे कहते हैं हाईलाइट, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर इक्कीस नंबर, वस्त्रों पर डिज़ाइन किस माध्यम से ठीक होगा? तैल रंग से, पोस्टर रंग से, एक्रेलिक रंग से, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन संख्या आपका सा, एक्रेलिक रंग, ठीक है। एक्रेलिक रंगों का इस्तेमाल हम जो वस्त्र हैं उन पर कर सकते हैं। बाकी तैल रंग ये वस्त्रों पर नहीं किए जाते हैं, पोस्टर रंग ये भी नहीं किए जाते हैं। तो आपका ऑप्शन बचा सा एक्रेलिक। अगला फिर अगला प्रश्न है बाईस नंबर, चारकोल क्या है? ऑप्शन है ग्रेफाइट, लाल रंग, तैल, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन संख्या ए ग्रेफाइट। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, चारकोल का मतलब होता है कोयला। अगर ऑप्शन में ग्रेफाइट और कोयला दोनों आए तब आप कोयले को ही सही कीजिएगा, क्योंकि चारकोल का मतलब ही कोयला होता है। लेकिन यहाँ आप ग्रेफाइट को सही कर सकते हैं क्योंकि इसमें कोयला दिया नहीं है। और ग्रेफाइट क्या होती है? जो पेंसिल में जो लीड पड़ी होती है वो ग्रेफाइट की होती है। और कुछ पेंसिल आती हैं चारकोल पेंसिल, तो उसमें वो कोयले की लीड होती है, ठीक है। तो कहीं भी प्रश्न में अगर पूछा जाए चारकोल क्या है, ऑप्शन में कोयला हो तो आप कोयले को ही सही कीजिएगा, कोयला नहीं है तब आप ग्रेफाइट को सही कर सकते हैं। अगला प्रश्न है तेईस नंबर, तैल रंग चित्रण हेतु क्या प्रयुक्त नहीं किया जाता है? ये नहीं वाले जो प्रश्न हैं इन्हें आप बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा क्योंकि ये गड़बड़ हो जाते हैं। तो नाइफ, ईजल, अलसी का तेल, जल। तो तैल रंग में जल का कोई काम ही नहीं है। बाकी तैल रंग नाइफ से भी लगाए जाते हैं और ईजल का तो इस्तेमाल होता ही है। ईजल क्या होती है? त्रिपाई होती है, कुछ इस प्रकार से होती है, ऐसे इसमें नीचे पैर लगे होते हैं और पीछे स्टैंड होता है, ऐसे ये खड़ी की जाती है और इस पर जो आपका कैनवास है वो रख कर चित्र बनाया जाता है। तो ये है ईजल। और अलसी का तेल, इसी तेल को रंग में मिक्स करके चित्र बनाते हैं। बाकी जल का तैल रंग में कोई भी काम नहीं है। फिर अगला प्रश्न है, अपारदर्शक तकनीक नहीं है। ध्यान रखिए, अपारदर्शक तकनीक नहीं है यानी कि जो भी आपको चूज़ करना है वो कैसा होना चाहिए? पारदर्शक होना चाहिए। ऑप्शन है वॉश, इम्पैस्टो, ग्वास, स्कम्बलिंग। तो इनमें से जो आपका वाश है ये अपारदर्शक नहीं होता है, ये कैसा होता है? पारदर्शक। वाश तकनीक से जब रंग लगाए जाते हैं तो वो ट्रांसपेरेंट होते हैं। बाकी इम्पैस्टो, ग्वास, स्कम्बलिंग ये सब कैसे हैं? अपारदर्शक हैं। फिर अंतिम प्रश्न है यहाँ पर पच्चीस नंबर।
वास चित्रण का प्रारंभ भारत में किसने किया? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। शारदा उकील और गगनेंद्र नाथ टैगोर, अवनींद्र नाथ टैगोर, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन संख्या सी, अवनींद्र नाथ टैगोर। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारत में वॉश चित्रण टेक्निक का प्रारंभकर्ता किसे माना जाता है या जनक किसे माना जाता है, तो वो आपके रहेंगे अवनींद्र नाथ टैगोर। और इसी के साथ आज की वीडियो समाप्त होती है और मैंने सभी प्रश्नों को आपको बहुत अच्छी तरीके से समझा दिया है। फिर भी अगर आपको किसी भी प्रश्न में कोई भी डाउट हो तो आप हमसे टेलीग्राम चैनल पर डिस्कस कर सकते हैं और टेलीग्राम चैनल की लिंक मैंने वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दी है, तो वहाँ से जाकर आप सभी साथियों हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।